आज हम बनाने जा रहे हैं टेस्टी हेल्दी ब्रेकफास्ट रेसिपी। ये है instant rava idli, यानी सूजी से बनी हुई इडली है। ये बहुत ही टेस्टी है, फटाफट से बन जाती है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। इसके लिए हमने पैन लिया है जिसमें हम दो चम्मच घी डाल रहे हैं। आप घी की जगह दो चम्मच तेल भी ले सकते हैं। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच राई, एक चम्मच उड़द की दाल, एक चम्मच चना दाल, दो बारीक कटी हुई हरी मिर्चें, थोड़े से करी पत्ता हमने काट कर लिए हैं। इन्हें कुछ सेकंड्स के लिए हम लोग भून लेंगे। फ्लेम जो है वो मीडियम पर रहेगा। इसके बाद हम इसमें सब्जियां डालेंगे। बारीक कटी हुई शिमला मिर्ची, बारीक कटी हुई गाजर और थोड़ी सी हींग जो मुझे पहले डालनी थी मैं भूल गई थी, और मैं इसे अभी डालकर सारी सब्जियों के साथ मिक्स कर रही हूँ। सब्जियों को एक मिनट के लिए ही पकाना है, सब्जियों का क्रंच ख़त्म नहीं करना है। अब इसमें एक कप हम सूजी डालेंगे। एक कोई भी कप ले लीजिए या कोई कटोरी ले लीजिए, उसकी नाप के साथ में एक कप सूजी डालकर सूजी को लगातार चलाते हुए दो मिनट के लिए हम भूनेंगे, ज़्यादा नहीं भूनना है। इसके बाद सूजी को हम डाल देंगे एक बोल में और इसे ठंडा होने देंगे पूरी तरीके से। जब ये ठंडा हो जाएगा तब आधा कप हम इसमें दही डालेंगे। एक कप सूजी और आधा कप दही, सेम कप के नाप के हिसाब से। थोड़ी सी धनिया पत्ती और नमक डालकर सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। जैसे ही ये बढ़िया तरीके से मिक्स हो जाएगा तब हम इसमें पानी डाल देंगे, लगभग आधा कप। आधा कप दही, आधा कप पानी। एक कप ले लीजिएगा, उसी से ही सारी चीज़ें नाप लीजिएगा। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे हम और जैसा इडली का बैटर होता है बिल्कुल उस कंसिस्टेंसी का हम इसे रखेंगे। उसके बाद ढककर 10 मिनट के लिए रेस्ट करने देंगे। तब तक हम अपनी इडली की प्लेट को ग्रीस कर देते हैं। अगर आपके पास इडली की प्लेट नहीं है तो इसकी जगह आप कोई कटोरी या हलवा प्लेट भी ले सकते हैं। अब 10 मिनट के बाद जब हम बैटर को चेक करेंगे तो बैटर काफ़ी थिक हो चुका होगा, सूजी जो है वो फूल गई होगी। इस टाइम पर हम थोड़ा-थोड़ा सा पानी डालेंगे और बैटर को वापस पहले जैसा इडली के बैटर के जैसा बना देंगे, जैसा कि हमने पहले बनाया था। तो थोड़ा-थोड़ा सा पानी डालकर इसे इस कंसिस्टेंसी का हमें करना है। अब इसमें हम डाल देंगे फ्रूट सॉल्ट। आधा मैंने चम्मच लिया है फ्रूट सॉल्ट का, इससे ज़्यादा नहीं लेना है। इस और इसके ऊपर हमें थोड़ा सा पानी डालना है, अच्छे से मिक्स करना है। एक ही तरफ मिक्स कीजिएगा, दूसरी तरफ मिक्स मत कीजिएगा। एक तरफ अच्छे से मिक्स कीजिए और फटाफट से इस बैटर को डाल दीजिए इडली के प्लेट में। बिना देरी किए हमें ये काम करना है।
जैसे ये हो जाएगा, हमने वहाँ पानी गर्म करने रखा हुआ है। हाई फ्लेम पर हमने इसे पाँच मिनट के लिए गर्म किया। जब गर्म हुआ तब इडली का स्टैंड उस पर रख देंगे। ढक कर लो से मीडियम फ्लेम पर 10 मिनट के लिए इडली को बनने देंगे। 10 मिनट के बाद हमारी जो इडली है बनकर एकदम तैयार है। इसे ठंडा करेंगे और थोड़ा सा जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम इसे बाहर निकाल देंगे। तो देखिए बहुत ही बढ़िया सी सॉफ्ट सी इडली बनकर एकदम तैयार है। झटपट से बन जाती है, बड़ी मज़ेदार है खाने में। धनिया या कोकोनट की चटनी के साथ आप इसे इंजॉय कर सकते हैं। कैसी लगी है रेसिपी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। जल्दी मिलेंगे हम अगली रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।